CTET exam को देखते हुए Anushka academy Gwalior में मैं दीपक सर CTP की क्लास लेकर आए हैं, तो सभी लोग जल्दी से आ जाएं। आप CTET exam के लिए कम समय बचा है, तो प्रतिदिन क्लास लेना ना भूलें। सभी लोग जल्दी से आ जाए। पहला प्रश्न है, पर्यावरण जागरूकता का किसके द्वारा सृजन किया जाता है? पर्यावरण जागरूकता का किसके द्वारा सृजन किया जाता है? व्याख्यान के द्वारा, क्षेत्रीय भ्रमण के द्वारा, समूह वार्तालाप के द्वारा या अध्ययन के द्वारा। पर्यावरण जागरूकता का किसके द्वारा सृजन होता है? पर्यावरण जागरूकता किसके द्वारा सृजन किया जाता है? पर्यावरण का सृजन होता है, व्याख्यान के द्वारा नहीं होता है, अध्ययन के द्वारा भी नहीं होता है, समूह वार्तालाप के द्वारा भी नहीं होता है, क्षेत्रीय भ्रमण के द्वारा होता है। पर्यावरण जागरूकता का सृजन क्षेत्रीय भ्रमण के द्वारा होता है। अगला प्रश्न, पृथ्वी पर पहुंचने से पहले ओजोन परत किन किरणों को अवशोषित करती है? जो ओजोन परत है, समताप मंडल होता है, उसमें पाई जाती है ओजोन परत। एक प्रश्न आता है कि ओजोन परत किस मंडल में है, तो समताप मंडल में ओजोन परत होती है। ओजोन परत जो वायुमंडल से आने वाली किरणें हैं उनको रोकती है। वह कौन सी किरणें हैं? गामा किरणें, एक्स किरणें, पराबैंगनी किरणें, बीटा किरणें। पृथ्वी पर पहुंचने से पहले ओजोन परत किन किरणों को अवशोषित करती है? गामा किरणें नहीं हो, गामा किरणों को नहीं करती, एक्स किरणों को भी नहीं करती और बीटा किरणों को भी नहीं करती है। ये करती है पराबैंगनी किरणें। अगला प्रश्न है कि चमगादड़ को हम स्तनधारी क्यों मानते हैं? क्योंकि उड़ता है, रात्रिचर है, शाकाहारी है, बच्चे देता। चमगादड़ स्तनधारी इसलिए है कि वह बच्चे देता है।
अगला प्रश्न है, पर्यावरण की परिभाषा क्या है? अबायोटिक एवं बायोटिक घटक समुद्र तल के नीचे पृथ्वी पर वस्तुएं चीज़ों से हमको घेरती हैं, इनमें से कोई नहीं। पर्यावरण की परिभाषा क्या है? पर्यावरण की परिभाषा होती है जैविक और अजैविक, इसी को कहते हैं अबायोटिक एवं बायोटिक। अगला प्रश्न है, बायोडीजल किससे तैयार किया जाता है? बायोडीजल किससे तैयार किया जाता है? यूट्रिकुलेरिया, जेट्रोफा, देवदार, यूकेलिप्टस। बायोडीजल किससे तैयार किया जाता है? जेट्रोफा, देवदार, यूकेलिप्टस। बायोडीजल तैयार किया जाता है जेट्रोफा से। अगला प्रश्न है, विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है 21 मार्च को, 16 सितंबर को, 25 अप्रैल को, 5 जून को। विश्व ओजोन दिवस मनाते हैं 16 सितंबर को और 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाते हैं। अगला प्रश्न है, सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? वन एवं वन उत्पाद, सिल्क, फूल, उर्वरक, जो उर्वरक होता है उससे। सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? वन एवं वन उत्पाद से।
अगला प्रश्न है, झूम खेती कहाँ होती है? केरल, बिहार, मेघालय, तमिलनाडु। झूम खेती कहाँ होती है? केरल में, बिहार में, मेघालय में, तमिलनाडु में। झूम खेती का प्रचलन मेघालय राज्य में प्रचलित है। अगला प्रश्न है, शुष्क बर्फ किसका ठोस रूप है? Ammonia, carbon dioxide, nitrogen, oxygen. एक प्रश्न बार बार सीटेट एग्जाम में पूछा जा रहा है, प्रत्येक वर्ष पूछा जाता है कि भारत में जो ऑक्सीजन, जो वायुमंडल है उसमें सर्वाधिक गैस की मात्रा किस गैस की होती है? तो नाइट्रोजन की 78%, ऑक्सीजन 21% होती है, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% होती है। शुष्क बर्फ किसका ठोस रूप है? कार्बन डाइऑक्साइड का है। तंबाकू की आदत निकोटिन से होती है। चाय में कौन सा पदार्थ पाया जाता है? कैफीन। तंबाकू की आदत निकोटिन से होती है। निम्नलिखित में से चिपको आंदोलन का प्रणेता था। चिपको आंदोलन का प्रमुख नेता कौन था? मेधा पाटेकर, बाबा आमटे, ये नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित थे और सुंदरलाल बहुगुणा चिपको आंदोलन के प्रमुख नेता थे। निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण इंजीनियर के नाम से जाने जाते थे? आनंद कुमार, अनिल अग्रवाल, सोनम वांगचुक, जीडी अग्रवाल। निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण इंजीनियर के नाम से विख्यात थे? जीडी अग्रवाल पर्यावरण इंजीनियर के नाम से विख्यात थे।
पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है, यह कथन किसका है? पर्यावरण स्थायी मितव्ययिता है, यह किसका आंदोलन है और नारा था? चिपको आंदोलन का। पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है, यह किस आंदोलन का नारा था? तो यह था चिपको आंदोलन। ग्लोब 50 100 पुरस्कार किस संस्था द्वारा दिया जाता है? UNEP, IUCN, WWF, UNICEF। ये दिया जाता है UNEP के द्वारा। इसका फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोटोकॉल। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित है? शिवराज सिंह चौहान, कल्याण सिंह रावत, पांडुरंग हेगड़े, बाबा आमटे। नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित बाबा आमटे। अमृता देवी स्मृति पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? अमृता देवी पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? वन एवं वन जीवन के बचाव के लिए। शादी के दौरान दूल्हे द्वारा दुल्हन के मायके में पेड़ लगाने की प्रथा मैत्री आंदोलन की है। Handbook of the birds of India and Pakistan पुस्तक किसने लिखी? सलीम अली ने। सासाकावा पुरस्कार के क्षेत्र में दिया जाता है पर्यावरण संरक्षण एवं आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में। भौतिक तथा जैविक संसार जहाँ कोई रहता उसे क्या कहते हैं? पर्यावरण कहते हैं। Anushka academy Gwalior प्रतिदिन क्लास ली जाती हैं CDP EVS। तो आप लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन करें Anushka academy Gwalior. अगली क्लास में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी लोगों को शुक्रिया।